हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी लोग YUVA IAS ACADEMY की इस करंट अफेयर क्लासेस में। देखिए, Arjuna का करंट अफेयर आ चुका है, है ना, जिसे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं। तो उसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को लेकर आए हैं हम लोग 10-10 पार्ट में, यानी 10-10 क्वेश्चन में देखेंगे अलग-अलग पार्ट में इस क्वेश्चंस को। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बिना समय गंवाए, है ना। बहुत समय से लोगों का प्रश्न भी ये आ रहा था कि Arjuna के करंट अफेयर पे आप यानी कि वीडियो बनाइए, तो चलिए उसी को लेकर आए हैं आज। देखते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या बोलता है। वो ऑब्जेक्टिव दिया नहीं रहता Arjuna में, है ना, डायरेक्ट थ्योरेटिकल पोर्शन रहता है। वो बुक अगर आपको चाहिए रहेगा तो आप लोगों के लिए एक और जरूरी सूचना है, ये 748 करके नंबर है, seven four eight double nine triple nine three nine. इस नंबर पे आप लोग डायरेक्ट मैसेज कीजिएगा, आप लोगों को क्या होगा, Arjuna करंट अफेयर जो है प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। छत्तीसगढ़ ओलंपिक प्रारंभ कब हुआ? 6 अक्टूबर, 8 अक्टूबर, 8 नवंबर या 6 नवंबर? तो आंसर हो जाएगा इसका सही जो है 6 अक्टूबर 2022, ठीक है। व्याख्या देख लेते हैं क्या बोल रहा है। थोड़ा सा पेन यहाँ मोटा हो गया, मैं उसको थोड़ा पतला ले लेता हूँ लीड को। चलिए व्याख्या देखिए क्या बोलता है। तो व्याख्या बोलता है छत्तीसगढ़ ओलंपिक का आयोजन जो है 6 अक्टूबर 2022 को किया गया। इसका समापन 10 जनवरी 2023 को किया गया। इसमें पारंपरिक खेल 14 खेलों को शामिल किया गया था, है ना। छत्तीसगढ़ का जब मैं इसके बुक के बारे में प्रोमो भी बना रहा था तो उस समय मैं आप लोगों को बताया हूँ 14 खेलों के नाम। वो वीडियो आप लोग डायरेक्ट देख सकते हैं YUVA IAS ACADEMY के प्लेलिस्ट में जाकर, ठीक है। चलिए दलीय एवं एक, एक, एकल श्रेणी के खेल दोनों शामिल थे इसमें, ठीक है। तो चलिए ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। चलिए देख लेते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है छत्तीसगढ़ ओलंपिक में आयु कितने वर्गों में बांटा गया था? 2 वर्ग, 3 वर्ग, 4 वर्ग या 5 वर्ग? तो आंसर हो जाएगा 3 वर्ग हो जाएगा। कारण क्या था 3 वर्ग में बांटने का? आंसर क्या हो जाएगा बी, इसका 3 वर्ग। व्याख्या देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ ओलंपिक में आयु वर्ग को 3 वर्गों में बांटा गया था, जिसमें प्रथम वर्ग बोल रहा है 18 वर्ष की आयु तक, द्वितीय वर्ग जो बोल रहा है 18 वर्ष से 40 वर्ष की आयु तक, और तृतीय वर्ग बोल रहा है जिसमें क्या है 40 वर्ष से अधिक उम्र वाले महिला एवं पुरुष दोनों श्रेणी लोग, दोनों, दोनों श्रेणी के लोग प्रतिभागी शामिल हुए थे, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या बोलता है। तो थर्ड क्वेश्चन ये बोल रहा है हमारा कि तृतीय श्रेणी, तृतीय आदिवासी, है ना, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? एक महासमुंद है, फिर कोरबा है, बिलासपुर है और रायपुर है। तो आंसर हो जाएगा इसका रायपुर में, ठीक है। क्या हो रहा है? तृतीय राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन, ठीक है। राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव 2022 का आयोजन जो है 1 नवंबर से 3 नवंबर 2022 को किया गया था। और चूंकि ये हमारा स्थापना दिवस का डेट है, है ना, छत्तीसगढ़ राज्य के स्थापना दिवस 1 नवंबर का दिन था, इसलिए इसका आयोजन जो है बहुत ही ज्यादा आईएमपी है परीक्षा की दृष्टि से। इसका आयोजन रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में किया गया था। ये जरूर आप लोग याद रखेंगे, कई बार कॉलेज पूछ देता है। कारण क्या था, राजकुमार कॉलेज भी यानी कि उसके बारे में भी पूछा गया था, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन उसके बारे में भी एक पूछा गया था पिछले साल पीएससी में, ठीक है? चलिए चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। तृतीय आदिवासी नृत्य महोत्सव के लिए थीम कितनी थी? दो थीम थी, तीन थीम थी, चार थीम थी या फिर पाँच? तो टोटल जो थी वो दो थीम थी, क्लियर? अब देखिए क्या है, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव के लिए थीम थी, के लिए थीम जो थी प्रथम फ़सल कटाई होने पर आदिवासी नृत्य, द्वितीय आदिवासी परंपरा और रीति रिवाज संबंधित नृत्य यह तेईस का निर्धारण किया गया था राज्य शासन द्वारा। क्लियर? चलिए एक्सप्लेनेशन थोड़ा ठीक से नहीं हुआ है, इसे हम हम लोग जो है बाद में इसे डिस्कशन करेंगे, ठीक है? चलिए चौथा देख लेते हैं हम लोग, पांचवा देख लेते हैं अब। छत्तीसगढ़ महतारी की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया गया है, इसकी ऊंचाई कितनी है, है ना? छत्तीसगढ़ महतारी एक आप लोग देखे होंगे बुक के फ्रंट में भी बहुत सारे, यानी कि छत्तीसगढ़ के बुक के फ्रंट में छत्तीसगढ़ महतारी का जो है ऊंचाई, यानी कि ऊंचाई के बारे में नहीं बताया रहता, लेकिन फ़ोटो दिया रहता है। दस फीट है, ग्यारह फीट है, बारह फीट है या फिर पंद्रह फीट है, तो आंसर हो जाएगा आपका ग्यारह फीट, ठीक है। छत्तीसगढ़ महतारी की जो कांस्य प्रतिमा बनाई गई है वो ग्यारह फीट की बनाई गई है। व्याख्या क्या है? छत्तीसगढ़ महतारी की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया गया, इसकी ऊंचाई 11 फीट है। इसके अनावरण की तिथि 1 नवंबर 2022 का अनावरण मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी द्वारा किया गया है। इसके निर्माणकर्ता पद्मश्री जे एन नेल्सन भिलाई के हैं, ठीक है, याद रखेंगे पद्मश्री के पुरस्कार से नवाजा गया था इन्हें, इसलिए इनके नाम के आगे क्या लगा हुआ है, पद्मश्री लगा हुआ है। क्लियर? तो चलिए देख लेते हैं आगे जो है छठवां नंबर क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान इस वर्ष किसे दिया गया है? लक्ष्मी प्रसाद जायसवाल, ये एक क्वेश्चन है, आंसर है। एक है नारायण मरकाम, एक है मदन मोहन खरसिया, या है एक अमितेश मिश्रा, है ना। तो नारायण मर, मरकाम, ठीक है, इसे आप लोग याद रखेंगे। क्या नाम है? नारायण मरकाम। इसका आंसर हो जाएगा आपका शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान से इन्हें इस साल क्या किया गया, नवाजा गया है, ठीक है। व्याख्या देख लेते हैं। शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान नारायण मरकाम को दिया गया है, दिया गया है। शहीद वीर नारायण सिंह छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद थे, है ना, यानी थे जो कि अभी भी यानी अभी नहीं हम बोलना चाहिए, ठीक है। यह सम्मान सामाजिक चेतना जगत में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो ये भी याद रखना बहुत जरूरी है कि सामाजिक चेतना जगत में यानी कि उत्कृष्ट यदि कोई प्रदर्शन करता है तब उन्हें क्या बोलता है, ये सम्मान मिलता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, गुंडाधुर सम्मान किसे दिया गया है? अशोक अग्रवाल, सीताराम अग्रवाल, अमितेश मिश्र या फिर रामेश्वर वैष्णव। तो आंसर हो जाएगा आपका अमितेश मिश्र, ठीक है। क्या हो जाएगा? गुंडाधुर सम्मान से इन्हें क्या किया है, नवाजा गया है। तो गुंडाधुर सम्मान अमितेश मिश्रा को दिया गया है। यह सम्मान खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के हेतु दिया जाता है। गुंडाधुर छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र के निवासी थे, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन में।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स में छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर रहा? 22, 23, 24, 25 तो 22 देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स में भले ही बहुत पीछे रह गया छत्तीसगढ़, लेकिन जिस तरह से छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स कराया गया है ना, उस हिसाब से अभी यहाँ से बहुत सारे यानी कि प्लेयर्स अभी क्या होंगे, निकलेंगे, जो अगले साल फिर क्या करेंगे, इस कंपटीशन को कम्पीट करेंगे और यानी रैंक बेहतर होने के चांसेस हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में छत्तीसगढ़ बाईसवें स्थान पर रहा। छत्तीसगढ़ ने दो स्वर्ण पदक, तीन रजत पदक, छह कांस्य पदक को जीते हैं, ठीक है। चलिए तो इतना ही याद रखने का ज़रूरत है इस क्वेश्चन में। चलिए आगे देख लेते हैं, नौवां नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है। नौवां नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है, आदिवासी नृत्य महोत्सव के समापन के समय मुख्य अतिथि कौन थे? भूपेश बघेल, अनुसुईया उइके, चरणदास महंत या हेमंत सोरेन। तो देखिए ये तीनों का नाम जो है एकदम टॉप के हैं, तो आप लोगों को यहीं से आंसर पता चल गया होगा कि ये तीनों नहीं है। तो याद रखिए क्या नाम है आपका, हेमंत सोरेन, ठीक है। राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का समापन तीन नवंबर 2022 को किया गया। हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री के मुख्य अतिथि के रूप में शामिल किए गए थे, ठीक है। चलिए आगे जो है दसवां यानी कि प्रश्न हमारा आता है, आज का लास्ट प्रश्न समझ जाइए, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को ये प्रश्न देखने को मिलेंगे, नए प्रश्न कुछ छत्तीसगढ़ से रिलेटेड। तो अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अभी समझ जाइए पंद्रह दिन तक ये करंट अफेयर कंटिन्यू चलना है, जो कि आगामी आपके प्रश्न यानी पेपर जो होने वाला है, ये प्रश्न बहुत ज्यादा आपके मदद करेंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कब किया गया? चार जून, छह जून, चार जुलाई या फिर छह जुलाई? आंसर हो जाएगा आपका चार जून आंसर हो जाएगा। क्या होगा? चार जून, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन, ठीक है, चार जून को, ठीक है ना। व्याख्या, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन चार से तेरह जून 2022 को किया गया था। आयोजन स्थल पंचकूला हरियाणा था। इसका आयोजन दस दिन के लिए किया गया था। छत्तीसगढ़ भी इस खेल में शामिल हुआ था और इसने बाईसवां स्थान प्राप्त किया था, ठीक है। तो याद रहिएगा, याद रखिएगा कि आप लोगों को जो भी यानी कि और भी करंट अफेयर के अगर वीडियो देखने हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह से 10-10 क्वेश्चन करके हम लोग देखेंगे, अंत देखते हैं कितने ज्यादा क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक जरूरी सूचना, ये जो पूरा करंट अफेयर पढ़ाया जा रहा है अर्जुना के बुक से, है ना, करंट अफेयर के बुक से पढ़ाया जा रहा है। अगर आप लोगों को अर्जुना चाहिए होगा, है ना, तो आप लोग बिल्कुल इस नंबर पर डायरेक्ट मैसेज कीजिएगा। ये नंबर रहा seven four eight double nine triple nine three nine, इस नंबर पे आप लोग मैसेज कीजिएगा, आपको अर्जुना जो है डायरेक्ट होम डिलीवरी हो जाएगा। कई एरिया में जो है ये करंट अफेयर पहुंच नहीं पाता है, है ना। मैं बहुत सारे ऐसे जिले के एरिया जानता हूं जहां के लोग अक्सर बोलते हैं कि सर इसे पार्सल सुविधा भी शुरू कीजिए, तो बिल्कुल फ्री होम डिलीवरी के साथ आपका यानी कि ये शुरू हो चुका है, ठीक है। फ्री होम डिलीवरी के साथ ओनली नाइन्टी या हंड्रेड रुपीज में आपका ये डिलीवरी हो जाएगा आप लोगों को, है ना, बुक के साथ। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा थोड़ा, अगर ये किसी को भी चाहिए होगा या आपके किसी फ्रेंड को चाहिए होगा तो उन तक ये सूचना ज़रूर पहुंचाएगा। चलिए दोस्तों तो I think मेरे हिसाब से आज का वीडियो काफ़ी लंबा बन गया, है ना। नेक्स्ट वीडियो हम लोग कोशिश करेंगे थोड़ा शॉर्ट बने। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपने, है ना, नए करंट अफेयर Arjuna दस नए क्वेश्चन के साथ।